Hello, welcome to my channel all exams. इस वीडियो में हम gk GS के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे, साथ ही साथ आपको देखना है कि आपको कितने क्वेश्चंस इसमें से आते हैं। पहला क्वेश्चन है, चंद्रमा पर सबसे पहले मानव को किस देश ने भेजा था? इसका आंसर हो जाएगा अमेरिका ने। अमेरिका ने सबसे पहले चंद्रमा पर मानव को भेजा था। अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा पर मानव को लेकर जाने वाला पहला अंतरिक्ष विमान कौन सा था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अपोलो 11। अगला प्रश्न है, किसी तरल पदार्थ के विशिष्ट गुरुत्व को जानने वाला कौन सा यंत्र है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हाइड्रोमीटर। हाइड्रोमीटर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शरदीय ओलंपिक खेल कब से आरंभ हुआ था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1924 से। अगला प्रश्न है, पौधे नाइट्रोजन का उपयोग किस रूप में करते हैं? पौधे नाइट्रोजन का उपयोग करते हैं नाइट्रेट के रूप में। अगला प्रश्न है, डबल फोल्ड शब्द का संबंध किस खेल से है? डबल फोल्ड शब्द का संबंध हो जाएगा टेनिस खेल से। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का मुख्यालय कहाँ पर है? अंतर्राष्ट्रीय एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का मुख्यालय हो जाएगा वियना में। वियना इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संसार की सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मैक्सिको की खाड़ी संसार की सबसे बड़ी खाड़ी है। अगला प्रश्न है, प्राचीन भारत में नौसेना का सर्वप्रथम उपयोग प्रयोग किसने किया था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चोल द्वारा सर्वप्रथम भारत में नौसेना का प्रयोग किया था। अगला प्रश्न है, भारत का प्रत्येक नागरिक भ्रष्ट है, ये कथन किसका है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लॉर्ड कॉर्नवालिस का ये कथन है। अगला प्रश्न है, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी 1600 ईस्वी में। 1600 ईस्वी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, द्वितीय सिख युद्ध किसके समय हुआ था? द्वितीय सिख युद्ध हुआ था लॉर्ड डलहौजी के समय। अगला प्रश्न देखते हैं, पंचायती राज लोकतंत्र किस सिद्धांत पर आधारित है? पंचायती राज लोकतंत्र ये आधारित है विकेंद्रीकरण के सिद्धांत पर। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य कब बना था? भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बना था 1945। 1945 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हृदय रोगों का मुख्य कारण क्या है? हृदय रोगों का मुख्य कारण है कोलेस्ट्रॉल। कोलेस्ट्रॉल है जो कि हृदय रोगों का मुख्य कारण है। अगला प्रश्न है, शीशे का सिक्के किसने चलाए थे? ये सिक्के चलाए थे सातवाहन राजवंश ने। सातवाहन राजवंश इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बच्चा मनुष्य का पिता होता है, ये किसने कहा था? ये कहा था वर्ड्सवर्थ ने। अगला प्रश्न है, इलाहाबाद स्तंभ किसके द्वारा लिखे गए थे? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा समुद्रगुप्त के द्वारा लिखे गए थे इलाहाबाद स्तंभ। अगला प्रश्न है, संविधान के संशोधन में राज्यसभा और लोकसभा का कितना हिस्सा है? कितना कितना हिस्सा है? इसका आंसर हो जाएगा बराबर का हिस्सा होता है संविधान संशोधन में राज्यसभा और लोकसभा दोनों का।
अगला प्रश्न है, दामोदर नदी घाटी की स्थापना कब हुई थी? दामोदर नदी घाटी की स्थापना हुई थी 1948 ईस्वी में। 1948 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है? ऑस्ट्रेलिया में एक भी ज्वालामुखी नहीं है। ऑस्ट्रेलिया इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भूमध्य सागर एवं लाल सागर को कौन सी नहर जोड़ती है? भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ती है स्वेज नहर। स्वेज नहर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सात टापुओं का नगर किसे कहा जाता है? सात टापुओं का नगर है मुंबई। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह मुंबई में। मुंबई इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ था? गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण हुआ था 1911 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, इंडिया गेट जो कि नई दिल्ली में बना हुआ है उसका निर्माण कब हुआ था? इंडिया गेट का निर्माण हुआ था 1921 में और गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण हुआ था 1911 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जल दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को। अगला प्रश्न है, विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व पृथ्वी दिवस, दिवस मनाया जाता है 22 अप्रैल को। और 5 जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला प्रश्न है, पहियों द्वारा तय की गई दूरी कि, किससे मापी जाती है? पहियों द्वारा तय की गई दूरी मापी जाती है ओडोमीटर से। ओडोमीटर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, फैदोमीटर से क्या मापा जाता है? फैदोमीटर से मापा जाता है समुद्र की गहराई। अगला प्रश्न है, कावेरी जल विवाद के निपटारे के लिए गठित कावेरी जल न्यायाधिकरण का गठन कब किया गया था? इसका गठन किया गया था 2 जून 1990 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध का जन्म और मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था लुम्बिनी में और उनकी मृत्यु हुई थी कुशीनगर में। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, अक्सर पूछा जाता है एग्जाम में। गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में और मृत्यु हुई थी कुशीनगर। कुशीनगर कहाँ पर है? यूपी में। अगला प्रश्न है, बांग्लादेश की मुक्ति के समय पाकिस्तान के शासक कौन थे? उस टाइम शासक कौन थे? याह्या खान है जो कि उस टाइम पाकिस्तान के शासक थे। अगला प्रश्न है, कॉस्मोस किस प्रकार का एक उपग्रह है? कॉस्मोस एक जासूसी उपग्रह है। जासूसी उपग्रह इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, 1916 ईस्वी में अखिल भारतीय होम रूल लीग की स्थापना किसने की थी? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एनी बेसेंट ने की थी अखिल भारतीय होम रूल लीग की स्थापना 1916 में। अगला प्रश्न देखते हैं, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? स्वतंत्रता स्वतंत्रता प्राप्ति करने के बाद में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे जेबी कृपलानी। जेबी कृपलानी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न बदायूनी किसके दरबार में आया था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन के दरबार में आया था। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक बहुलक का उदाहरण क्या है? प्राकृतिक बहुलक का उदाहरण सेल्यूलोज। सेल्यूलोज इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कांचीपुरम का मंदिर निर्माणकर्ता कौन है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पल्लव। पल्लवों द्वारा बनवाया गया था कांचीपुरम का मंदिर। अगला प्रश्न है, राजस्थान नहर इंदिरा नहर किस नदी से पानी प्राप्त करती है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सतलुज नदी से। अगला प्रश्न है, प्रतिजैविक किससे बनता है? प्रतिजैविक बनता है पेनिसिलिन के कवक से। अगला प्रश्न है, हड़प्पा कालीन लोथल स्थल कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है लोथल गुजरात में। और राखीगढ़ी कहाँ पर स्थित है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। राखीगढ़ी हड़प्पा का सबसे बड़ा स्थल है। अगला प्रश्न है, कालाजार का रोगवाहक क्या होता है? कालाजार का रोगवाहक होता है सिकटा मक्खी। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता किस प्रकार की एक सभ्यता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शहरी सभ्यता है सिंधु घाटी सभ्यता। अगला प्रश्न है, सूर्य की ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? सूर्य की ऊर्जा का मुख्य स्रोत है नाभिकीय संलयन। अगला प्रश्न है, रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? रजिया सुल्तान इल्तुतमिश की बेटी थी। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में भारत को किस रूप में वर्णित किया गया है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राज्यों का संघ। अगला प्रश्न है, मछलियों के यकृत तेल में किस विटामिन की प्रचुरता होती है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा विटामिन डी। विटामिन डी होता है। अगला प्रश्न है, क्षुद्र ग्रह किस दो ग्रहों के बीच में देखे जाते हैं? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मंगल और बृहस्पति के बीच में। इसी के साथ देखते हैं बृहस्पति है जो कि सबसे बड़ा ग्रह भी है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है 8 मार्च को। 8 मार्च इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एंजाइम मूल रूप से क्या होते हैं? एंजाइम प्रोटीन होते हैं। प्रोटीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत छोड़ो का नारा किस महापुरुष ने दिया था? भारत छोड़ो का नारा दिया था महात्मा गांधी के द्वारा दिया गया था। अगला प्रश्न है, बाबरनामा के लेखक कौन है? बाबरनामा के लेखक है बाबर। अगला प्रश्न देखते हैं, अंतिम मुगल सम्राट कौन था? अंतिम मुगल सम्राट था बहादुर शाह जफर, यानी कि बहादुर शाह द्वितीय भी बोल सकते हैं हम। बहादुर शाह जफर है चूंकि अंतिम मुगल सम्राट थे। अगला प्रश्न है, मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है 37 डिग्री सेल्सियस। अगला प्रश्न है, तुलबुल परियोजना किस नदी पर है? तुलबुल परियोजना झेलम नदी के ऊपर स्थित है। अगला प्रश्न है, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है।
अगला प्रश्न है, हीरे के चमकने का कारण क्या है? इसका आंसर हो जाएगा प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अगला प्रश्न है, विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? विक्टोरिया जलप्रपात स्थित है जैम्बेजी नदी के ऊपर। अगला प्रश्न है, हमारे संविधान के अनुच्छेद एक में क्या वर्णित है? संविधान के अनुच्छेद एक में लिखा हुआ है भारत को राज्यों का संघ है। भारत है जो कि राज्यों का संघ है, अनुच्छेद एक में बताया है। अगला प्रश्न है, मानसरोवर झील कहाँ पर स्थित है? मानसरोवर झील स्थित है तिब्बत में। अगला प्रश्न है, विजयनगर किस नदी के किनारे पर स्थित है? विजयनगर तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित है। और तुंगभद्रा नदी किसकी सहायक नदी है? कृष्णा की सहायक नदी हो जाएगी। अगला प्रश्न है, बहमनी राजाओं की राजधानी क्या थी? बहमनी राजाओं की राजधानी थी गुलबर्ग। गुलबर्ग इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, शहद में मुख्यतः होता है, शहद में क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट। अगला प्रश्न है, मानव का रक्तदाब कितना होता है? मानव का रक्तदाब होता है 120/80 मिमी। अगला प्रश्न है, भारत में प्रथम रेल किसके शासनकाल में चलाया गया था? प्रथम रेल चलाया गया था लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में। लॉर्ड डलहौजी उस टाइम वायसराय थे। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गोवा में स्थित है राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्थान। अगला प्रश्न है, राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? राज्यसभा का पदेन सभापति जो उपराष्ट्रपति होता है वही है। और वर्तमान में राज्यसभा के पदेन सभापति कौन है? हमारे उपराष्ट्रपति कौन है? जगदीप धनखड़। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा कृषि प्रायोगिक फार्म कहाँ पर है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अंबाला, हरियाणा में स्थित है सबसे बड़ा कृषि प्रायोगिक फार्म। अगला प्रश्न है, एशिया और यूरोप के घास स्थल को क्या कहा जाता है? एशिया और यूरोप के घास स्थल को कहा जाता है स्टेपीज। स्टेपीज इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आंख के भीतरी सतह को क्या कहा जाता है? आंख के भीतरी सतह को कहा जाता है दृष्टिपटल। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? विश्व की सबसे लंबी नदी हो जाएगी नील नदी। और अगर पूछा जाए भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? भारत की सबसे लंबी नदी हो जाएगी गंगा नदी। अगला प्रश्न है, डाय, डायनेमो का डायनेमो का आर्मेचर किससे बना होता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इस्पात। अगला प्रश्न है, रणथंभौर जीव जंतु अभयारण्य कहाँ स्थित है? रणथंभौर जीव जब इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राजस्थान में स्थित है रणथंभौर अभयारण्य। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? कर्क रेखा भारत में आठ राज्यों से होकर गुजरती है। अगला प्रश्न देखते हैं, कर्क रेखा भारत के किन किन राज्यों से होकर गुजरती है? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, मिजोरम और त्रिपुरा से होकर गुजरती हैं। अगर आप इसको ट्रिक से भी याद करना चाहते हैं तब भी कर सकते हैं। इसका ट्रिक हो जाएगा मित्र पर गमछा जार। और सभी प्रकार की ट्रिक के लिए आप इस चैनल के शॉर्ट्स वीडियो में भी देख सकते हैं ये। और अगर आपको ट्रिक्स अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगला प्रश्न है, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था 1526 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, पानीपत का तीसरा युद्ध सत्रह सौ सत्रह सौ इकसठ में किस किस के साथ में हुआ था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अहमद शाह अब्दाली और मराठा के बीच में हुआ था पानीपत का तीसरा युद्ध। ये अगला प्रश्न वही पूछा गया है, रणथंभौर जीव जंतु अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? वहां पर आंसर इसका गलत दे रखा था, लेकिन हमने करेक्ट कर लिया था, राजस्थान में स्थित है रणथंभौर जीव जंतु अभ्यारण्य। अगला प्रश्न है, सोना का अपेक्षित घनत्व कितना होता है? सोना का अपेक्षित घनत्व होता है उन्नीस पॉइंट तीन जीरो। अगला प्रश्न है, ठोस और कोण घन कोण की इकाई क्या होती है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्टेरेडियन होती है घन कोण की इकाई। अगला प्रश्न है, न्याय की जंजीर किसने स्थापित की थी? न्याय की जंजीर स्थापित की थी जहांगीर ने। अगला प्रश्न है, विश्व के मान मानचित्र में सर्वप्रथम निर्माणकर्ता निर्माणकर्ता कौन थे? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अग्निजमी मेंडर। अगला प्रश्न है, वैदिक सभ्यता किस प्रकार की एक सभ्यता है? वैदिक सभ्यता एक ग्रामीण सभ्यता है। अगला प्रश्न है, भारत के सर्वाधिक मुद्रा किस पर खर्च होता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ईंधन और तेल पर सबसे ज्यादा खर्च होता है। अगला प्रश्न है, पोर्टलैंड सीमेंट के मुख्य तत्व हैं चूना, सिलिका, एलुमिना और मैग्रेन मैग्नेशिया। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे ऊंचा वेधशाला कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है लद्दाख में। अगला प्रश्न है, चावल में अधिकतम क्या पाया जाता है? चावल में अधिकतम कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। अगला प्रश्न है, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे जीवी मावलकर। जीवी मावलकर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ओजोन स्तर को कौन प्रभावित करता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसी।
अगला प्रश्न है, वर्षा की बूंदों का गोल होने का कारण क्या है? वर्षा की बूंदों का गोल होने का कारण होता है पृष्ठ तनाव। अगला प्रश्न है, तमस की रचना किसने की थी? तमस की रचना की थी भीष्म साहनी के द्वारा। अगला प्रश्न है, राइडर कप का संबंध किससे है, कौन से खेल से है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गोल्फ से संबंधित है राइडर कप। अगला प्रश्न है, उच्च ताप को मापने के लिए प्रयुक्त होता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पायरोमीटर। अगला प्रश्न है, यमा पुस्तक के लेखक कौन थे? यमा पुस्तक के लेखक है महादेवी वर्मा। अगला प्रश्न है, चुंबकीय आघूर्ण का मात्रक होता है। चुंबकीय आघूर्ण मात्रक होता है टेस्ला। अगला प्रश्न है, लाल बहादुर शास्त्री की समाधि स्थल कहलाती है। लाल बहादुर शास्त्री की समाधि स्थल है विजय घाट। विजय घाट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से कहां पर स्थानांतरित की थी? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा देवगिरी। अगला प्रश्न है, समानता का अधिकार किस अनुच्छेद से संबंधित है? समानता का अधिकार आता है अनुच्छेद 14 से 18 तक। ये पहला मौलिक अधिकार है। अगला प्रश्न है, तेल निर्यात करने वाले देशों व्यापारिक संस्थान का क्या नाम है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ओपेक। अगला प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य हो जाएगा गोवा। अगला प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? अगला प्रश्न, इसका आंसर हो जाएगा दूसरा स्थान है भारत का विश्व की दृष्टि में क्षेत्रफल की दृष्टि से। अगला प्रश्न है, चाय के लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी होती है? चाय के लिए लेटेराइट मिट्टी अच्छी होती है। अगला प्रश्न है, वृंदा जल प्रपात कहाँ पर स्थित है? इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा छत्तीसगढ़। अगला प्रश्न है, ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण किसने करवाया था? इसका आंसर हो जाएगा शेरशाह सूरी के द्वारा करवाया गया था। अगला प्रश्न है, जल का घनत्व अधिकतम कितने ताप पर होता है? इसका आंसर हो जाएगा फोर डिग्री सेल्सियस पर। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन पर क्या चार्ज होता है? इसका आंसर हो जाएगा ऋण आवेशित। अगला प्रश्न है, मनुष्य के लिए सबसे हानिकारक विकिरण कौन सा है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गामा किरण। अगला प्रश्न है, हैजा किस सूक्ष्म जीव से होता है? इसका आंसर हो जाएगा जीवाणु से होता है हैजा। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में रक्तचाप किससे नियंत्रित होता है? इसका आंसर हो जाएगा एड्रिनल ग्लैंड से। एड्रिनल ग्लैंड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, चीनी यात्री हैनसांग किसके शासनकाल में आया था? इसका आंसर हो जाएगा हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था चीनी यात्री हैनसांग भारत।
अगला प्रश्न है, हड़प्पा की सभ्यता का संबंध किस युग से था? हड़प्पा सभ्यता का संबंध था कांस्य युग सभ्यता से। अगला प्रश्न है, मयूर सिंहासन को किसने बनवाया था? मयूर सिंहासन को बनाया था शाहजहां के द्वारा बनवाया गया था। अगला प्रश्न है, मानसून किस भाषा का एक शब्द है? इसका आंसर हो जाएगा अरबी। अगला प्रश्न है, आगा खा आगा खा कप का संबंध किस खेल से है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हॉकी से संबंधित है ये। अगला प्रश्न देखते हैं, मूल कर्तव्य संविधान के किस भाग में? ये भाग चार ए में आते हैं मूल मूल कर्तव्य। वर्तमान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं? ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं वर्तमान में। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, त्रिपिटक शब्द का संबंध किस धर्म से है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। अगला प्रश्न है, जीवाश्मों की उम्र किससे ज्ञात की जाती है? जीवाश्मों की उम्र ज्ञात की जाती है रेडियो कार्बन डेटिंग से। अगला प्रश्न है, हवाई जहाज प्राय किस मंडल में उड़ते हैं? ये उड़ते हैं समताप मंडल में। ये थे लगभग 100 प्लस हमारे gk GS के महत्वपूर्ण प्रश्न। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.